हाँ जी, स्वागत है आप सभी का चाय और Code में, हमारा एक अनोखा यूट्यूब चैनल जहाँ पे हमारी चल रही है backend की सीरीज़ और काफ़ी आप लोगों को पसंद भी आ रही है, अच्छा लग रहा है। तो थोड़ा सा वक्त मिला दिवाली के कामकाज और पर्सनल जो दिवाली के काम चलते रहते हैं, तो सोचा एक छोटा सा टॉपिक भी पढ़ा देते हैं और आप सभी से दिवाली की राम राम भी कर लेंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी दिवाली, और कमेंट सेक्शन में आप भी एक दिवाली की राम राम छोड़ते जाइएगा। तो आप सभी को हैप्पी दिवाली। और एक छोटा सा अच्छा सा टॉपिक पढ़ लेते हैं, आपको जब फुर्सत लगे आप तब पढ़ लीजिएगा। अगर दिवाली के काम में व्यस्त हैं तो वीडियो इतना ज़रूरी नहीं है, आराम से जाके घर वालों के साथ एंजॉय करिए, वीडियो यहीं रहेगा, बाद में देख लीजिएगा, कमेंट छोड़ते जाइएगा बस। तो चलिए इस वीडियो के अंदर, आ, थोड़ा सा एक छोटा सा टॉपिक है, ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है इसके अंदर, बट थोड़ा इंटरेस्टिंग है, जो कि है file upload. अब file upload ना ज़्यादातर जो काम होता है, इनफैक्ट ज़्यादा क्या 90% काम जो होता है वो backend इंजीनियर्स का ही होता है। और एक बार आपको file upload समझ में आ गया, इसके बाद पीडीएफ अपलोड हो, इमेज अपलोड हो, वीडियो अपलोड हो, चाहे कोई सा भी अपलोड हो, आप सारा काम कर पाएंगे। फ्रंट एंड जो होता है उसके पास एक्चुअली file upload का ज़्यादा ऑप्शन होता नहीं, वो सिर्फ एक फॉर्म बना सकता है, एक फाइल को ब्राउज करवा सकता है और आपको उसका लिंक दे सकता है, बस that's it, submit करते टाइम। इससे ज़्यादा उसके पास कुछ अथॉरिटी होती नहीं है। इसीलिए अक्सर लोग आपको कहते हुए मिलेंगे कि सर हमें file upload नहीं समझ आया, क्योंकि उन्होंने ज़्यादातर फ्रंट एंड पे ही डील किया होता है और फाइल हैंडलिंग का काम फ्रंट एंड का है ही नहीं। फाइल हैंडलिंग का सारा का सारा काम है backend इंजीनियर्स के पास। अब जो हम अभी तक का जो टेक स्टैक यूज़ कर रहे हैं, जो कि express वगैरह है, इनके पास भी फाइल अपलोडिंग कैपेबिलिटीज़ डायरेक्ट नहीं होती है, तो काफ़ी कुछ आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। और उसके बाद एक सबसे राज की बात आपको बताता हूँ, ज़्यादातर फाइल हैंडलिंग ना खुद के सर्वर पे नहीं की जाती, स्पेशली आज की डेट में जो भी प्रोडक्शन ग्रेड चीज़ें चल रही है वहाँ पे फाइल हैंडलिंग खुद के सर्वर पे नहीं की जाती है। या तो इसकी स्पेशलाइज सर्विसेज है, थर्ड पार्टी सर्विस वहाँ से किया जाता है, या फिर एक कॉमन टर्म आप सुनेंगे aws पे अपलोड कर दो, तो उसका भी तरीका सेम होता है, थर्ड पार्टी सर्विसेज का भी तरीका सेम होता है। डिपेंड करते हैं कितना बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, कितनी बड़ी आप कैलकुलेशन कर रहे हैं, कितनी बड़ी फाइल्स हैंडल कर रहे हैं, क्या उसका रेट है कैलकुलेशन का, उन सब पे डिपेंड करता है ये चीज़ें। तो मैं आपको कुछ इंटरनेशनल ग्रेड की सारी चीज़ें बताता हूँ जो कि प्रोडक्शन में 100% यूज़ होती है। कुछ एक नई चीज़ें भी आपको बताता हूँ, उनके बारे में मैं सेपरेट अलग वीडियो रखूँगा, इस सीरीज़ में मिक्स नहीं करूँगा क्योंकि वो अभी थोड़ी नई है, एक दो साल ही हुए उनको आए, तो मार्केट में भी इतने ज़्यादा उसके पैर नहीं है कंपेयर टू जो सर्विसेज हम यहाँ इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, उनके बहुत ज़्यादा मार्केट डिमांड है, प्रोफेशनली यूज़ होती है, प्रोडक्शन में यूज़ होती है। एक बार ये बेसिक समझ में आ गया, उसके बाद आप चाहे aws पे जाओ, इमेज को ले, पीडीएफ को ले, किसी को भी ले, सब समझ में आ जाएगा। अब देखिए किस तरह से हैंडल करना है, ये बड़ा ही प्रोफेशनल एक मामला है। देखिए हर जो आपका एपीआई एंड पॉइंट है ना, वहाँ पे फाइल्स नहीं आने वाली। हो सकता है रजिस्टर में आए, लॉगिन में कभी नहीं आएगी, क्योंकि कोई भी इमेज के साथ लॉगिन नहीं करता है। तो ये एक सही तरीका नहीं है कि आप इसके लिए आप सारा का सारा Code आप उस कंट्रोलर के अंदर लिखो। बेटर ये रहता है कि file upload और ये चीज़ है ना, इसको एक सेपरेट यूटिलिटी फंक्शन बनाया जाए। कई बार मिडलवेयर बनाते हैं, कई बार यूटिलिटी, डिपेंड्स हमारा क्या गोल है, लेकिन हम इसको स्टैंडर्ड अलग ही रखते हैं ताकि रीयूज़ कर पाएँ।
अब सेम जो अपलोड का कॉन्सेप्ट है वो इमेज के अंदर भी यूज़ कर लेंगे, सेम ही हम वीडियो के लिए भी यूज़ कर लेंगे, सेम ही हम पीडीएफ के लिए यूज़ कर लेंगे। तो बड़ा रीयूजेबल Code है और डिपेंड करता है कौन से एंड पॉइंट में, सारे एंड पॉइंट्स में काम नहीं आता, इसलिए इसको सेपरेट रखते हैं हम ज़्यादातर, और वहाँ पे जहाँ पे भी ज़रूरत है वहाँ पे एज ए मिडलवेयर इंजेक्ट कर देते हैं। मिडलवेयर को याद करने का बड़ा सही सा तरीका एक आ, मैंने देखा है, आ, कई मीम्स वगैरह में भी आपको दिखेगा कि उसी तरह का होता है कि जाने से पहले मुझसे मिल के जाना। हाँ, बस वही मिडलवेयर होता है कि आप कोई काम करने जा रहे हैं तो उससे पहले बोला कि वो काम करने से पहले मुझसे मिलते हुए जाना। बस ये याद रखो, आपको मिडलवेयर हमेशा याद रहेगा। तो चलिए काफ़ी बात हो गई, उम्मीद करता हूँ आपने कमेंट सेक्शन भी कर दिया होगा फुलफिल। अभी तक हमारा टारगेट जो है इस वीडियो पे कोई टारगेट नहीं है, बस सभी को दिवाली की राम राम है इसलिए <laughs> कोई टारगेट नहीं है। आपके साथ स्क्रीन शेयर करते हैं पहले तो। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे आ, कुछ कॉन्फ़िगरेशन चेंज करी अपने वी एस Code की, ताकि आपको चीज़ें और आसानी से और और ईजीली दिख पाए। तो जब मैं अब कोई भी file ओपन करता हूँ तो आपको थोड़ा सा और जूम्ड इन दिख रहा होगा, क्योंकि मुझे पता लगा एनालिटिक्स से कि काफ़ी लोग मोबाइल पे देखते हैं, तो मैंने थोड़ा सा और जूम इन लेवल बढ़ा दिया इसका और लेफ्ट साइड के पैनल का भी, ताकि आपको देखने में आसानी रहे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी सर्विसेज और क्या-क्या हम यूज़ करने वाले हैं, ताकि वो एक मामला तो हमारा क्लियर हो कि क्या-क्या आने वाला है, क्या-क्या यूज़ होगा। तो देखिए, सबसे पहली और जो कॉमन सर्विस है जो हम यहाँ पे देखने वाले हैं वो है cloudinary. cloudinary ना मार्केट का एक इतना स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है और बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बहुत सारे काम करती है, ना कि सिर्फ एआई वगैरह के लिए कि आपकी इमेज क्रॉप वगैरह ये सब कर देगी, ये तो करते ही हैं ऑब्वियसली, बट कई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो इसी के ऊपर सारे वीडियोस भी रखती है, पीडीएफ फाइल्स भी रखती है और सब कुछ यहीं से हैंडल करती है। अगर आप देखेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल करके तो हाँ, बड़ी बड़ी कंपनियों के आपको नाम दिखेंगे। पूमा जैसी कंपनी, एटलासियन भी बिहाइंड द सीन इसको काफ़ी यूज़ करती है। और भी आप कंपनियों के नाम देखोगे, कंटेंटफुल से लेके aws, मतलब aws तो नहीं करती बट ये aws के साथ कनेक्टेड है। बिहाइंड द सीन ये भी aws ही यूज़ करते हैं, तो aws का रैपर देते हैं ताकि चीज़ें आसान हो जाए। बट इनके अलग अलग प्लान्स हैं, उन प्लान्स में आपको aws manage करने के लिए भी ऑप्शंस आपको दे देते हैं। तो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां यूज़ करती हैं। अगर आप प्राइसिंग में जाएंगे, आ, हाँ ये कोई स्पॉन्सर नहीं है चैनल के, आ, बस यूज़ करते हैं सभी सर्विस, तो हमने सोचा इसलिए बना देते हैं। तो आप देखेंगे कि हम ये वाला वर्जन यूज़ करेंगे फ्री वाला, जहाँ पे हम इंस्टेंटली ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं इमेज को, वीडियोस को, तो हम यहीं से हैंडल करेंगे सारा का सारा। अब आप देखेंगे यहाँ पे जैसे जैसे आप एंटरप्राइज ग्रेड में जाते हैं या और ऑप्शंस इनको पैसे देते हैं तो आपके ये आपके ऑप्शंस बढ़ा देते हैं। जैसे खुद आप अपना एस थ्री का बकेट मैनेज कर लो जो कि aws पे ही होता है, तो ये सारे के सारे आपको काम मिल जाते हैं यहाँ पे। हम तो फ्री वाला यूज़ करने वाले हैं। ओके जी, अब सिर्फ cloudinary नहीं है कि जो ही की हमारे काम आएगा, इस पर तो अकाउंट बनाना ही है, लॉगिन करना ही है, वो तो हम करेंगे। बट आपको दो कॉमन चीज़ें दिखेगी कि जब भी आप file upload करते हैं आपको दो पैकेजेस तो लगते लगते हैं backend में।
दो में से एक चूज़ करते हैं टेक्निकली। एक तो है आपके पास express file upload. अगर आप में से कुछ लोगों ने मेरा जो पुराना स्टार्टअप था वहाँ पे कुछ कोर्सेज वगैरह देखे होंगे तो वहाँ मैंने express file upload use करा है। multer और express file upload almost same ही है। इस वाले वीडियो में हम multer यूज़ करेंगे, ज़्यादातर multer ही यूज़ हो रहा है आजकल इंडस्ट्री में, इसलिए मैंने लिया। अगर आपको फाइल express upload पे चाहिए तो बता देना, एक सेपरेट वीडियो उसके लिए भी बना देंगे। इस कोर्स में नहीं रखेंगे, इस चलती सीरीज़ में अलग से रखेंगे उसको, बट सेम ही चीज़ है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको खुद ही आ जाए तो ज़्यादा अच्छा है, कब तक ही ट्यूटोरियल के भरोसे बैठेंगे। तो आप देखेंगे कि ये तो हमारा है multer, ये है फाइल express file upload. तो इसमें भी आपको ऑप्शन मिल जाता है कि ठीक है इंस्टॉल तो express file upload इंस्टॉलेशन तब हमें आता ही है। उसके अलावा आपको कुछ भी अपलोड करना है तो इस तरह से अपलोड का आपको ऑप्शन मिल जाता है, ऐप डॉट पोस्ट अपलोड, और ये सारा का सारा फाइल्स वगैरह मिल जाती है। तो इसको भी हम पढ़ेंगे पूरा डॉक्यूमेंटेशन कैसे होता है। एक हमारे पास है पैकेज multer, जिसके आपको गिटहब पे जाके देखना पड़ेगा कि multer कैसे काम करता है। डॉक्यूमेंटेशन इसके रीडमी में काफ़ी अच्छा है, मैं आपको यहीं से सारा करके दिखाऊंगा कि किस तरह से इस डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ते हैं। जो ज़रूरत की चीज़ें हैं बस वो लेंगे और अपना काम करेंगे। उसके अलावा जो हमारा ये प्रोजेक्ट हम बना रहे थे वी एस Code का, इसमें कुछ आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बड़ा ही अच्छा लगा मुझे कि माइनर से मिस्टेक्स जो थी वो आपने पॉइंट आउट करी, मैंने उनको फिक्स भी कर दिया है। आप चाहें तो आप भी फिक्स कर लीजिएगा, बट मुझे लगता है आप में से काफ़ी ने तो ऑलरेडी फिक्स कर दी होगी। जैसे हमने ए पी I error के अंदर यहाँ पे एक this comma message लिख दिया था गलती से, this dot message की जगह। ए पी I error के अंदर ही हमने यहाँ पे स्टैक की स्पेलिंग में मिस्टेक करी थी, तो मैंने ये सारी एरर्स फिक्स कर दी है। आप भी चाहें तो यहाँ पे जाके देख सकते हैं, बड़ा ईजी तरीका है क्योंकि मैं सारे कमिट्स मैनेज रख रहा हूँ पब्लिकली। तो आप जैसे ही किसी भी कमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि अच्छा यहाँ पे स्टैक वाली <laughs> स्पेलिंग मिस्टेक थी तो ये यहाँ पे सही कर दिए। ग्रीन वाले मतलब मैंने ऐड करें और रेड वाले मतलब ये मैंने रिमूव कर दिया। तो बड़ा ईजी है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस वो स्पेलिंग मिस्टेक और यहाँ पे एक माइनर बग था, इस पर क्लिक करके देखेंगे तो कुछ नहीं, यहाँ पे this comma message था, मैंने this dot message कर दिया। तो इतना ज़्यादा कुछ आ, बड़ी चीज़ है नहीं, ये छोटा सा ही मामला है। बट अच्छा लगा देख के कि आप लोग बड़े ध्यान से सीरीज़ को देख रहे हैं, पूरी चीज़ें मैनेज कर रहे हैं, किस तरह से एक एक चीज़ जो मैं समझा पा रहा हूँ आपको वो आप समझ रहे हैं। अच्छी बात है, होना भी चाहिए। तो चलिए अब एक एक करके हम आते हैं। पहले अपने cloudinary पे चलते हैं। अकाउंट बना लीजिएगा, साइन अप ऑप्शन आपको पता ही है, साइन अप कर लीजिएगा जिससे आपका मन करे उसी से। देखिए निंटेंडो से लेके लिवाइस तक <laughs> सब यहीं पे ही हैं। मैं अभी लॉगिन कर लेता हूँ क्योंकि मेरा तो ऑलरेडी अकाउंट है इस पर। एक डेमो अकाउंट में रखता ही हूँ सारे ट्यूटोरियल्स के लिए, ये डेमो अकाउंट ही है मेरा। तो इस पर हम लॉगिन कर लेते हैं और आपको मोस्टली ऑप्शन यहीं मिल जाते हैं, इसीलिए cloudinary सबको पसंद है कि ज़्यादातर ऑप्शंस आपको यहीं के यहीं मिल जाते हैं। तो जैसे ही आप आएंगे डैशबोर्ड पे, नोड जे एस ऑलरेडी सिलेक्टेड है, आपका कुछ और हो तो आप उससे देख लीजिएगा। सबसे पहले तो है N P M install Cloudinary, ठीक है जी, कॉपी कर लेते हैं, बैक आते हैं और यहाँ पे हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। एक बार एल एस करके देख लें। हाँ जी, सारा मामला ठीक है। तो ये लीजिए N P M install Cloudinary. अब cloudinary भी इंस्टॉल किया ही है तो हम एक्स multer पे भी आ ही जाते हैं, क्योंकि multer भी काम तो करना ही है, तो लगे हाथ ये भी अगर इंस्टॉल हो जाए तो ठीक ही बात है। तो ये लीजिए multer भी इंस्टॉल कर लेते हैं ताकि हमारा काम एक साथ हो जाए। अब multer पे अभी बात नहीं करेंगे, multer पे चर्चा हम करेंगे थोड़ी सी देर बाद आ, कि क्यों multer है, क्या है, क्या क्या काम करता है, बट अभी cloudinary पे चर्चा करते हैं। अब देखिए cloudinary का जो सेकंड स्टेप है वो क्या है कि मुझे इंपोर्ट करना है V two as a Cloudinary, और उसके बाद मुझे कुछ कॉन्फ़िगरेशंस यहाँ पे सेट करनी है। और कॉन्फ़िगरेशंस में क्या है, इसका आ, आपका क्लाउड का नेम है, मेरे क्लाउड का नेम है चाय और Code, आपका कुछ रैंडम यूज़र्स होंगे, सेटिंग्स में जाके चेंज हो जाता है ये भी, आ, कुछ खास नहीं। एपीआई की और सीक्रेट में मिलेगा। अब ऑब्वियसली बात है क्लाउड नेम, एपीआई की, सीक्रेट, ये तो बड़ा सेंसिटिव मामला है। सेंसिटिव मामला सारा कहाँ जाता है? अपने एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में। तो बस इसको कॉन्फ़िगर कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कोई भी चीज़ अपलोड करने के लिए सिंपल सा दे रखा है cloudinary dot V two dot uploader dot upload, और फिर आप इसको दे दीजिए यू आर एल। बस इतना ही काम करना है। तो आपको सीधा का सीधा मिल जाएगा कि cloudinary से कोई भी चीज़ अपलोड करना इतना भी कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। लेकिन हम क्या करेंगे, हमारा जो स्ट्रैटेजी है ना, वो स्ट्रैटेजी समझना आपको बहुत ज़रूरी है कि किस तरह से हम ये सारा का सारा काम करेंगे। तो ओके, तो सबसे पहली चीज़ हम क्या करेंगे, स्ट्रैटेजी समझिएगा, स्ट्रैटेजी समझना बहुत ज़रूरी है किस तरह से हमारा काम हो रहा है। हम क्या करेंगे, यूज़र से file upload करवाएंगे, multer के थ्रू ही file upload होती है, डायरेक्ट cloudinary नहीं होता है। cloudinary तो एक सर्विस है, जैसे aws की सर्विस भी आपको मिल जाती है, A W S S D K भी आता है, वैसे cloudinary एस डी के भी है, ये एस डी के ही है। हाँ, लिखा हुआ नहीं है डॉट एस डी के या डैश एस डी के, बट ये एस डी के ही होते हैं। तो cloudinary से हम फाइल कैसे लेके जाएंगे, ये cloudinary aws क्या होती है, आपसे फाइल लेती है और ये अपने सर्वर पे अपलोड कर लेती है, चाहे वो cloudinary हो चाहे aws हो। हम क्या करने वाले हैं, multer का यूज़ करते हुए हम उस फाइल को लेंगे यूज़र से और अपने लोकल सर्वर पे टेम्परेरी उस फाइल को रख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम cloudinary का यूज़ करते हुए वो लोकल स्टोरेज से हम फाइल लेंगे और उसके बाद हम उसको सर्वर पे डाल देंगे। सर ये दो स्टेप करने की क्या ज़रूरत है, हम डायरेक्टली multer से फाइल लेके cloudinary को दे के सीधा अपलोड नहीं करा सकते? हाँ जी बिल्कुल आप करा सकते हैं, लेकिन आप देखेंगे प्रोडक्शन ग्रेड सेटिंग्स में टेम्परेरीली फाइल यूज़र से लेके खुद के सर्वर पे रखी जाती है, ताकि एटलीस्ट हमारे सर्वर पे एक बार फाइल आ गई है तो हम उसको वापस से री अटेम्प्ट कर पाएँ, अगर ऐसा केस है तो, ताकि उसको री अपलोड का एक चांसेस वहाँ पे बने। और ये काफ़ी कॉमन प्रैक्टिस है जो कि प्रोडक्शन ग्रेड सर्वर्स में आपको दिखेगी, बट आप चाहें तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। आप डायरेक्टली वहाँ पे जहाँ पे भी file upload है, multer का हम मिडलवेयर तो लगा ही देंगे ताकि फाइल एक्सेस मिल जाए, और सीधा cloudinary का फंक्शन कॉल करा के आप अपलोड कर सकते हो। बट अक्सर प्रोडक्शन ग्रेड में आपको टू स्टेप सेटिंग्स मिलेगी, ताकि आप प्रोडक्शन ग्रेड सेटिंग्स में या कहीं जॉब पे जाओ तो आप भी इस तरह से काम करो जैसा एक्चुअली में इंडस्ट्री में काम होता है। बट मैं आपको ऑप्शंस बता दूंगा दोनों ही कैसे करते हैं, बड़ा ईजी है, बड़ा ही बेसिक है। एक बार आप Code लिखना शुरू करोगे उसके बाद आपको सब आसान लगने लगेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम चलते हैं कि किस तरह से हम काम करेंगे। तो हमें ये मेथड्स तो पता लग गए हैं किस तरह से मेथड्स हमारे पास ये अवेलेबल हैं, ठीक है जी, इतना काम हो गया है। थोड़ा डार्क मोड होता तो और अच्छा रहता। डार्क मोड है क्या सेटिंग्स में कहीं?
चलिए ठीक है, डार्क मोड को बाद में देखेंगे। अभी हमें क्या करना है कि सबसे पहले तो हम यहाँ से इस Code को कॉपी कर लेते हैं ताकि हमारी फाइल्स के पास चले हम। हाँ जी, काफ़ी अच्छा लग रहा है डार्क मोड में आके, तो ठीक है। अब क्या है कि cloudinary आपको कैसे रखना है, एज ए यूटिलिटी रखना है, एज ए सर्विस रखना है। कई लोग सर्विस फोल्डर बना के रखते हैं, हम यूटिलिटी में रख लेते हैं। तो यूटिलिटी में हमारे पास में और भी काफ़ी चीज़ें हैं, एक cloudinary नाम से यूटिलिटी बना लेते हैं। आपका मन करे तो file upload नाम से बना दीजिए, cloudinary डॉट जे एस। अब cloudinary डॉट सर्विस बनाना है या जो भी आपको नाम रखना है वो आप रख दीजिए, cloudinary. ओके, अच्छा ये जो Code है वो काफ़ी रीयूजेबल है, आगे जाके भी कोई भी प्रोजेक्ट बनाओगे तो इसको सेव रख लेना, आपके सारे जगह काम में आ जाएगा। ठीक है, ये हमारा cloudinary हो गया। अब cloudinary वाली फाइल है ना, इसमें हमारा सिंपल सा गोल ये है कि फाइल्स मेरे पास आएगी फाइल सिस्टम के थ्रू, यानी कि सर्वर पे ऑलरेडी अपलोड हो गई है। कैसे अपलोड हुई अभी नहीं पता मुझे, बट ये कोई भी सर्विस यूज़ करेगा तो मुझे क्या करेगा, एक लोकल फाइल का पाथ देगा। लोकल फाइल से मेरा मतलब है जो भी फाइल मेरे सर्वर पे अब जो आ चुकी है, ठीक है। हम जो स्टेप फॉलो कर रहे हैं कि सर्वर पे तो फाइल आ चुकी है, अब सर्वर से आप मुझे लोकल पाथ दोगे और मैं उसको फाइल को cloudinary पे डाल दूंगा। अब दो तीन स्टेप करने पड़ेंगे, सिर्फ अपलोड करना होता तो दो मिनट में कर देते हैं, बट फाइल को रिमूव भी तो करना पड़ेगा। अगर सक्सेसफुली file upload हो गई है तो अब मेरे सर्वर पे उसकी ज़रूरत है नहीं, तो उसको हम सर्वर से रिमूव कर देंगे। तो काफ़ी फाइल हैंडलिंग हम पढ़ेंगे यहाँ पे, तो पढ़ लेते हैं जी। तो सबसे पहले तो क्या करते हैं, हम cloudinary से लेके आते हैं। तो हम क्या करते हैं, ये वी टू हमें लाने के लिए बोलता है, आप डॉक्यूमेंटेशन में भी देखेंगे, और इसको ले आते हैं हम फ्रॉम cloudinary. ये देखिए, अब आपको भी एग्जैक्ट काम ही बताएगा। यहाँ पे चलते हैं, तो ये वाली कहानी इसने कहा कि cloudinary में से आप ये we to ले आओ, cloudinary डॉट we to. तो ये we to हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब इसके अंदर से जो मेथड है अपलोडर डॉट अपलोड, ये मेथड हमें यूज़ करना है। ठीक है जी, कर देंगे मेथड भी यूज़। लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, आपको काफ़ी जगह दिखेगी कि ये we to ना <laughs> इस तरह से लिखता हुआ ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। इसको आप एज करके और अपना नाम दे सकते हैं कस्टम। तो मैं इसको नाम दे देता हूँ cloudinary. अब आपके ऊपर है, नाम देना चाहो नहीं देना चाहो। एक और चीज़ हमें लगेगी, वो लगेगी हमारे पास में एफ एस। और एफ एस कहाँ से मिलेगा, एफ एस। अब सर ये एफ एस क्या है, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं। आ, हाँ जी बिल्कुल नहीं पढ़ा है, तो इसी को पढ़ लेते हैं। एफ एस जो है हमारा फाइल सिस्टम है। नोड के अंदर क्या है, आपको फाइल सिस्टम मिलता है, नोड जे एस और इसकी एफ एस। इस लाइब्रेरी को इंपोर्ट नहीं करना पड़ता है, ये नोड जे एस के साथ आपकी बाय डिफॉल्ट आती है, जहाँ चाहे आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये आपको क्या हेल्प करता है, फाइल को रीड, राइट, रिमूव, जो भी आपको काम करना हो ये सारे के सारे आपके काम कराता है, सिंक में, असिंक में, जैसे भी आप चाहें, ओपन डायरेक्टरीज, ओपन पाथ। तो पूरा का पूरा फाइल सिस्टम जब आपको मैनेज करना होता है तब हम फाइल सिस्टम का यूज़ करते हैं। ठीक है, ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट है नहीं। आ, किसी फाइल की परमिशन चेंज करनी है, किसी फाइल को ओपन करना है, किसी फाइल को रीड करना है डेटा, तो उसके लिए हमारा सारा का सारा काम होता है। अब मेनली हमें क्या चाहिए, यहाँ से फाइल का हमें पाथ चाहिए होता है, तो हमारे पास में इजीली फाइल का पाथ मिल जाएगा, वो हम देख लेंगे, और that's it. अब एक जो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी वो आती है, हम सर्च कर लेते हैं, अनलिंक। तो ये वाला जो है अनलिंक पाथ, ये क्या करता है इसको हम देखते हैं। तो ये क्या करता है, if path refers to a symbolic link then the link is removed without affecting the files और डायरेक्टरी। कुल मिला के बात यह है, हमारा जो फाइल सिस्टम होता है ना, वो काम कैसे करता है, उसमें फाइलें लिंक्ड और अनलिंक्ड होती है। जब आप कोई भी फाइल डिलीट कर देते हो तो वो फाइल सिस्टम से अनलिंक्ड हो जाती है, फाइल वहीं रखी रहती है। ये बेसिक ऑपरेटिंग सिस्टम का वन ओ वन है। तो यही काम है। और इसी से इसीलिए मैं कहता हूँ जितना आप ऑपरेटिंग सिस्टम और ये जनरल आपको नॉलेज होगी कंप्यूटर सिस्टम्स के बारे में, डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना उतना आसान होता है। क्योंकि अगर आप सर्च करेंगे डिलीट कैसे करूँ तो आपको शायद डिलीट का यहाँ पे कुछ मिलेगा नहीं, अनलिंकिंग का मिलेगा। जितनी फाइल सिस्टम की लाइब्रेरीज है वो इसी टर्मिनोलॉजीज में बात करती है। बट क्योंकि अब आप चाय और Code पे आए हो तो ये टर्मिनोलॉजी आपको भी मिली रही है, ठीक है। तो अब हमें पता लग गया है कि ये काम अनलिंक करके हम कर सकते हैं और फाइल अगर सक्सेसफुली अपलोड हो गई है तो मैं इसको हटा सकता हूँ, ठीक है। इतना काम तो अभी हो गया है। अब चलते हैं हमारे वी एस Code पे। तो ये फाइल सिस्टम हमने इंपोर्ट कर लिया है और सबसे पहले तो क्या करते हैं, अपने वापस से ब्राउज़र पे चलते हैं और इसने मुझे एक यहाँ पे ऑप्शन दिया था ये अपने कॉन्फ़िगरेशन का, इसको हम कॉपी करते हैं और इसको यहाँ पे लाके पेस्ट करते हैं पहले तो। अब देखिए फर्स्ट वाली लाइन तो एज ए cloudinary हमने इंपोर्ट कर ही ली है, चर्चा भी कर ली है, इसको हटा देते हैं, ठीक है जी। ये वाली भी हटा देते हैं। अब क्या है हमारे पास में यहाँ पे कि cloudinary का नाम, की, एपीआई सीक्रेट, ये सब यहाँ पे रखा हुआ है। ऑब्वियसली बात है एपीआई सीक्रेट मुझे चेंज करना ही पड़ेगा, बट ये क्या है, जितने भी सीक्रेट्स हैं या जो भी सब है, इसको मुझे आ, दूसरे नाम से अपने एनवायरनमेंट वेरिएबल में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आते हैं और एक एक करके सबका नाम यहाँ पे रख देते हैं। तो इन सबको, ये है हमारा cloudinary, हाँ जी ठीक है, क्लाउड नेम, तो ये तो हो गया हमारा नेम, और दूसरा हो जाएगा cloudinary का एपीआई की होगी, तो ये लीजिए एपीआई की, और इसके बाद क्या चाहिए, सीक्रेट भी है। अब क्या करते हैं, एक एक करके उन सबको यहाँ ले आते हैं। ये इक्वल्स, ये भी इक्वल्स और ये भी इक्वल। अब मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि आप भी जब अपने सैम्पल वाली फाइल दें तो आपको पता रहे कि हाँ सैम्पल्स में यहाँ पे अपने अपने इंजेक्ट कर लेना, इतना तो कर ही लोगे। और हम क्या करते हैं, यहाँ से एक एक वेरिएबल्स को उठा के लेके आते हैं। इसको करते हैं कट, ठीक है जी, और इसको पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे। ये लीजिए चाय और Code, आ, ये गया कट होके। तो एज इट इज़ बस मैंने कॉपी पेस्ट करा है, <laughs> ज़्यादा कुछ नहीं किया है। ओके, तो चलिए, और रियल वर्ल्ड में भी ऐसा ही होता है। अब ये चीज़ें यहाँ पे आ गई है तो इसको सेव कर लेना, सर्वर रिस्टार्ट करना पड़ेगा, एनवायरनमेंट वेरिएबल में छेड़छाड़ की है तो वो ज़रूरी है, याद रखिएगा। और अब हम क्या करेंगे, एक एक करके यहाँ पे लेके आते हैं इन सबको। तो process dot E N V dot, अब डॉट के बाद तो ये रहा cloudinary क्लाउड नेम, ठीक है जी, तो ये क्लाउड नेम आ गया है। और इसी तरह से अपना इसको कॉपी करते हैं और इसको पेस्ट करते हैं और एक एक करके नाम चेंज कर देते हैं। कॉपी और ये पेस्ट, और थर्ड वाला भी ये कॉपी और इसको पेस्ट। ठीक है जी, तो अब प्रोफेशनली हमारा Code एकदम ऑप्टिमाइज हो गया है कि अब सारी चीज़ें एनवायरनमेंट वेरिएबल में है और प्रॉपरली cloudinary का कॉन्फ़िगरेशन भी हो गया है। ये कॉन्फ़िगरेशन ही है जो आपको file upload वगैरह करने की परमिशन देगी, वरना तो उसको कैसे पता कि कौन सा अकाउंट कौन सा लॉगिन कर रहा है, क्या यूज़र नेम है, क्या है। तो ये है। अब हम क्या करते हैं यहाँ पे, आ, ये वैसे तो अगर आप चाहें तो डायरेक्टली बस इतना सा लाई, इतना सा Code लिख के भी काम अपना चला सकते हैं, इनफैक्ट चल ही जाएगा, बट मुझे थोड़ा सा और यहाँ पे काम करना है। वैसे तो इससे भी बस आप फाइल का यहाँ पे लिंक दे दीजिए, एक मेथड बना दीजिए, आ, उस मेथड में जो पैरामीटर देगा वो बस हम एज इट इज़ यहाँ पास करेंगे। एक्चुअली में करने भी वाले यही हैं, आप भी देखेंगे एक मिनट के अंदर, बट मैं इसको प्रॉपरली थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करना चाहता हूँ कि एक मेथड बना लेते हैं, उस मेथड के अंदर आप मेरे को पैरामीटर में वो लोकल फाइल का पाथ दोगे, मैं उसको अपलोड कर दूंगा, अगर सक्सेसफुली अपलोड हो गया तो फिर फाइल को अनलिंक कर दूंगा। ठीक है, बस इतना सा काम है। अब ये जो फाइल वाला मामला है ना, ये डेटाबेस जितना ही पेचीदा है, इसमें प्रॉब्लम्स होती है, और जहाँ भी ऐसी गुंजाइश है कि प्रॉब्लम हो सकती है तो ट्राई कैच लगाओ ना, इसलिए इसी दिन के लिए तो बनाया उसको, और किस दिन के लिए बनाया। तो हम लेते हैं यहाँ पे, इसका नाम रखते हैं अपलोड ऑन cloudinary, अच्छा नाम है, रख लेते हैं। ऑब्वियसली बात है इस ऑपरेशन में टाइम लगता है तो असिंक तो रखना ही पड़ेगा, ठीक है। और हम क्या करते हैं इस मेथड का, ये लीजिए एक एरो फंक्शन बना लेते हैं। अब यहाँ पे आप मुझे एक पैरामीटर पास करोगे जिसका नाम होगा लोकल फाइल पाथ। अब इस पैरामीटर का नाम आपको जो रखना है रखिए, इसमें कोई खास बात है नहीं, मुझे तो बस एक पैरामीटर चाहिए कि ये रहा यूआरएल, इसको पास कर दे, जो भी मेथड इसको यूज़ करेगा वो मुझे पास करेगा। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे सीरीज में तो आपको इसको कैसे यूज़ करना है इस मेथड को वो भी समझ में आने लगेगा। अभी इतना तो समझ में आ ही रहा है। अब करते हैं ट्राई कैच की कहानी। अच्छा, अब ये ट्राई कैच ना थोड़ा सा मुझे ध्यान से लिखना पड़ेगा क्योंकि कैच वाला पार्ट भी इतना आसान नहीं है। आ, हम दोनों केस में कैसे हैंडल करते हैं उस सिचुएशन को देखते हैं। अब सबसे पहले तो हम आते हैं यहाँ पे कंडीशनल लगाते हैं। चेक तो करना पड़ेगा ना कि लोकल पाथ है या नहीं है। तो ये लोकल फाइल पाथ अगर नहीं है, एक्सक्लेमेटरी लगाया है, तो क्या करना पड़ेगा कि अगर फाइल पाथ है ही नहीं तो सीधा का सीधा रिटर्न कर दो नल को कि मुझे नहीं पता आगे क्या करना है। आप चाहें तो एक एरर मैसेज भी रिटर्न कर सकते हैं कि could not find the path या कुछ ऐसा इस तरह का। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप मुझे करना है upload the file on Cloudinary. अब अपलोड कैसे करते हैं? अपलोड करने के लिए मुझे पता है कि ये जो cloudinary है इसके पास एक अपलोडर है और ये अपलोड कर देता है, ठीक है। यही तो पढ़ा था अभी, यही मेथड हमने यहाँ पे देखा था। ये रहा cloudinary अपलोडर डॉट अपलोड, ठीक है जी। अब इसको चाहिए यहाँ पे एक यूआरएल, जो भी यूआरएल दे दोगे आप वो उसको पास कर देगा। ये देखिए यहाँ पे तो उन्होंने ओलंपिक फ्लैग वाला दे रखा है, हम ये ना दे के अपना लोकल फाइल पाथ दे देते हैं, ठीक है जी। तो हमने ये पैरामीटर पैरेंथेसिस यहाँ पे लगाया और सिंपली बोल दिया कि ये लो जी लोकल फाइल पाथ।
अब सिर्फ लोकल फाइल पाथ नहीं, आप इसके अंदर और भी ऑप्शंस दे सकते हैं। अगर आप अपलोड को और पढ़ना चाहें कि अपलोड के अंदर क्या-क्या फील्ड्स और दे सकते हैं, तो आप उसका पब्लिक आईडी भी, नेम भी दे सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें दे सकते हैं कि रिसोर्स टाइप कैसा है, आ, कोई पीएनजी अपलोड कर रहा है, कोई वीडियो अपलोड कर रहा है, तो अलग-अलग तरह के आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप कॉमा रखेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे अपलोड ऑप्शंस। ये आपको cloudinary की वेबसाइट पे जाके ही पढ़ने पड़ेंगे। एक कर्ली ब्रेसेस लेते हैं क्योंकि ऑप्शन है सारे के सारे, आप कंट्रोल स्पेस से भी दे सकते हैं कि क्या-क्या ऑप्शन है। सारे ऑप्शंस नहीं मिलते हैं यहाँ पे, आ, तो डॉक्यूमेंटेशन में पढ़ के पढ़ना ज़्यादा सही होता है। चंक साइज भी दे सकते हैं, कॉल बैक भी मिलता है, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। एक जो ऑप्शन आपको मिलता है वो है रिसोर्स टाइप, कि कौन सा रिसोर्स अपलोड कर रहे हो। अब इसमें आपको कई ऑप्शंस दिखेंगे कि आप इमेज ले लीजिए, रॉ ले लीजिए, वीडियोस ले लीजिए। हम क्या करते हैं, इसको ऑटो करते हैं, खुद डिटेक्ट कर लो <laughs> जो भी फाइल आ रही है, तो अपना काम हो गया। ओके, तो बस यही थी कहानी। अब क्या है कि फाइल सक्सेसफुली अपलोड हो गई है, तो अब क्या करें, तो file has been uploaded successfully. तो अगर सक्सेसफुली अपलोड हो गई है तो क्या करो? हाँ जी, तो सबसे पहले तो कॉन्सोल लॉग एक करा लेते हैं कि सक्सेसफुली अपलोड हो गई है। आपका मन करे तो मत कराइए, मेरा तो मन है कि हम file upload करा लेते हैं, एक मैसेज प्रिंट करा लेते हैं कि अपलोड हो गई है सक्सेसफुली, ताकि कंसोल में दिख जाए। तो file is uploaded on Cloudinary, ठीक है जी। अब फाइल का आपको अगर सोर्स वगैरह चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, आ, हम क्या कर सकते हैं, अभी तो हमने सिर्फ इसको अपलोड करवाया, लेकिन ऑब्वियसली बात है ये अपलोड होने में टाइम लगेगा, तो हमें अवेट तो लगाना ही लगाना चाहिए। और इस पूरे रिस्पॉन्स को हम होल्ड करा लेते हैं एक वेरिएबल में, तो इसको बोल देते हैं रिस्पॉन्स। ये लीजिए। अब मैं क्या कर सकता हूँ, आपको मैं रेकमेंड करूँगा यहाँ पे कि आप कंसोल ये जो रिस्पॉन्स आया है इसको आप प्रिंट करा के देखिए क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है। नहीं प्रिंट कराना है तो वेबसाइट पे जाइए cloudinary के और पता करिए क्या क्या करते हैं और क्या क्या ऑप्शन हो सकते हैं। और इसमें से क्या है, यहाँ पे अगर आप रिस्पॉन्स के साथ अगर पूरा ही प्रिंट कराना चाहते हैं तो करवा लीजिए। वैसे डॉट लगाते ही आपको मिल जाएगा कि क्या बाइट्स हैं, format, height, data, original file path, ये वो बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। हमें जो चाहिए वहाँ पे वो चाहिए सिर्फ एक इसका ऑप्शन यूआरएल। तो अपलोड होने के बाद जो यूआरएल है, पब्लिक यूआरएल है, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। ये तो हमने हमारे लिए प्रिंट करा दिया, बट यूज़र को भी तो कुछ रिटर्न करना पड़ेगा, हमने अपना खेल तो खेल लिया है। तो हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा ये रिस्पॉन्स है ना, यही यूज़र को वापस भेज देते हैं, उसको जो डेटा चाहिएगा उसमें से ले लेगा। अच्छा तो ये रहेगा कि सिर्फ अगर वो यूआरएल ही ले, बट ठीक है, चलेगा इतना भी। अब दूसरी चीज़ है एरर। यहाँ तक तो आ गया अपना, ये लीजिए रिस्पॉन्स हो गया है। अब अगर देखिए कोड जो हमारा था वो तो इतनी लाइन का था, तीन लाइन का ही था, इससे ज़्यादा कुछ था नहीं। अब अगर फाइल सक्सेसफुली अपलोड नहीं हुई है तो भी हमारे पास एक केस बनता है कैच का, और अगर यहाँ पे लोकल फाइल पाथ के अंदर भी कुछ मिस्टेक हुई है तो भी हमारे पास बनता है। लेकिन अगर कोई भी इस मेथड को यूज़ कर रहा है cloudinary को, तो इतना मुझे पता है कि वो फाइल मेरे सर्वर पे तो है, क्योंकि लोकल फाइल पाथ तो आ चुका है।
अब वो अपलोड नहीं हुआ है तो प्रॉब्लम तो है, तो हमें क्या करना चाहिए for a safe cleaning purpose उस फाइल को अपने सर्वर से तो हटा देना चाहिए, वरना बहुत सारी मलिशियस फाइल या फिर जो करप्टेड फाइल्स है वो रह जाएगी सर्वर पे। तो इसी के लिए हमने पढ़ा है कि एफएस के अंदर हमारे पास एक अनलिंक का ऑप्शन है। तो इस अनलिंक के, के अंदर क्या कर सकते हो आप, डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हो और एक अनलिंक सिंक कर सकते हो, मतलब असिंक्रोनस नहीं, ये होना ही चाहिए काम और उसके बाद ही हम आगे प्रोसेस करेंगे। तो सिंक्रोनस वे में हम इसको कर देते हैं और इसको एक लोकल फाइल दे देते हैं। ये हमारी स्ट्रैटेजी है कि हम इस तरह से काम करना चाहते हैं। तो ये वाला Code करेगा क्या, ये करता कुछ नहीं है, ये सिर्फ करेगा remove the locally saved temporary file as the as the oops upload operation got failed. तो ये कमेंट मैंने आपके लिए लिख दिया ताकि आपको पता रहे। और इस केस में भी रिटर्न तो करना ही चाहिए हमें कुछ, ताकि मेथड एक्चुअली में प्रॉपरली अपना रिटर्न हुए। तो ये हमने एक छोटा सा एक यहाँ पे Code लिख दिया है। अब ये वाला चीज़ तो आपको समझ में आ गई है कि हमने कैसे किया, इसकी ज़रूरत थी नहीं, बस टेम्प्रेरी लेते हैं। ऐसे अक्सर प्रोग्रामर करते हैं कि टेम्प्रेरी Code यहाँ पे लेके रख लेते हैं और अपना मेथड रख लेते हैं। और इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं, हमारा जो मेथड है ये कि अपलोड ऑन cloudinary. अब देखिए बड़ी आसानी से हमने एक मेथड बता दिया और ये मेथड आपको समझ में भी आ रहा होगा कि ठीक है, अगर आप मुझे लोकल फाइल का पाथ दे दो, वो वाली कहानी अभी तक नहीं समझ आई, बट अगर अच्छे से लोकल फाइल पाथ मिल गया तो ये वाली कहानी तो अपने को समझ में आ गई कि ट्राई कैच भी लगाना ज़रूरी है, असिंक अवेट भी क्यों ज़रूरी है, और cloudinary का हमने यूज़ करते हुए file upload करा दी। अब देखा file upload इतना भी डिफिकल्ट नहीं था, आप चाहे वीडियो हो, चाहे ऑडियो हो, चाहे पीडीएफ हो, चाहे इमेजेस हो, आप अपलोड करवा सकते हो एटलीस्ट cloudinary पे। तो इसका हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी देखेंगे, अभी नहीं देख सकते, हो सकता है इसमें बग हो, हंड्रेड परसेंट मानता हूँ मैं इसके अंदर बग होगा, वो हम रिजॉल्व करेंगे जब एक्चुअली में यूज़र का फर्स्ट मॉडल जब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, क्योंकि देखिए ये हमारा बेसिक प्रिपरेशन हो गया ना, इसके बाद तो हम धड़ाधड़ कंट्रोलर्स लिखेंगे। मॉडल्स हमारे तैयार हैं तो कंट्रोलर्स लिखना है, रजिस्टर लिखेंगे, लॉग इन लिखेंगे, लॉग आउट लिखेंगे, फाइल अपलोडिंग भी लिखेंगे, सारा काम लिखेंगे। बट अभी के लिए आपको ये समझ में आ गया होगा कि ठीक है, ओके चलिए इसको तो करते हैं क्लोज कि ठीक है हमारा ये cloudinary का file upload वाला डिस्कशन तो हो गया है। ये कीज़ वगैरह मैं चेंज कर ही लूँगा ऑब्वियसली, आप भी कर लीजिएगा, आपके तो क्यों ही करना है, आपके पास तो है अवेलेबल। ठीक है, अब क्या करना है कि मुझे एक मिडलवेयर बनाना है। अच्छा, मिडलवेयर अभी तक हमने एक भी नहीं बनाया है, बस मैंने आपको एक थोड़ा थोड़ा आइडिया दिया है कि मिडलवेयर किस तरह से बनते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, multer का यूज़ करके मिडलवेयर बनाएंगे। multer का यूज़ करके मिडलवेयर ही क्यों, डायरेक्ट नहीं लिख सकता? बिल्कुल आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि एज ए मिडलवेयर यूज़ कर लूँ मैं इसको, ताकि वही है ना कि अगर जा रहे हो कहीं तो ज़्यादा टाइम मुझसे मिल के जाना। तो जहाँ जहाँ मुझे file upload कैपेबिलिटीज़ की ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ मैं multer को इंजेक्ट कर दूंगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म में ज़रूरत होगी तो इसको इंजेक्ट कर देंगे वहाँ पे, लॉगिन वाले में ज़रूरत नहीं है तो वहाँ नहीं करेंगे, तो अपने लिए एक अच्छी यूटिलिटी बन जाएगी। अब ये यूटिलिटी से नहीं है ज़्यादा, क्योंकि cloudinary तो यूटिलिटी है, उसको कई जगह यूज़ करोगे एज ए मेथड, ये एक अपने आप में मिडलवेयर होगा। तो मिडलवेयर कॉन्फ़िगर भी करना पड़ता है, वो भी हम सीखेंगे। अभी के लिए हम फोकस करते हैं कि मिडलवेयर को लिखना कैसे है, बेसिक multer की फंक्शनैलिटी कैसे लिखते हैं। तो ठीक है, तो मिडलवेयर अभी बनाते हैं, यूजेज भी हम देखेंगे, चिंता मत कीजिए उसकी भी, इतना आपको समझाया अच्छे से समझ में आया, आगे भी समझ में आएगा। तो एक नई फाइल बनाते हैं इसके अंदर, मिडलवेयर के अंदर राइट क्लिक और न्यू फाइल, इसका नाम हम दे देते हैं multer. ये लीजिए multer. अब क्योंकि मिडलवेयर है तो आपको कई बार दिखेगा कि कुछ लोग multer dot middleware dot J S use करते हैं, जैसे हमारा मॉडल थे multer dot model dot J S या multer dot controller dot J S, as such कोई इसका फ़र्क पड़ता नहीं है, आप सीधा डॉट जे एस लिखोगे तो भी ठीक है, बट ये थोड़ा सा क्लैरिटी देता है कि किस तरह से काम होना चाहिए इस फाइल के अंदर। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो multer को इंपोर्ट करा लेते हैं। ये लीजिए multer आ गया। अब multer कैसे काम करता है ये तो पता ही नहीं है। हाँ जी भाई बिल्कुल सही बात है, नहीं पता, ऐसे हवा में थोड़ी पता लग जाएगा। तो हम चलते हैं multer के पास और multer से बोलते हैं कि आप अपना डॉक्यूमेंटेशन, अब ये डॉक्यूमेंटेशन है ना, ये तो रीड करना ही पड़ेगा क्योंकि और कोई आपके पास ज़्यादा ऑप्शन है नहीं। multer किस तरह से काम करता है, अगर आपको अपलोड सिंगल फाइल करनी है तो इस तरह से सिंगल file upload करते हैं। तो हम देख रहे हैं कि जब भी हम यहाँ पे इस तरह से बनाएंगे तो अपलोड डॉट सिंगल ये अवतार ये कहाँ से आया हमारे पास में, ये अपलोड सारी कॉन्फ़िगरेशन multer से आ रही है। तो इसी तरह से multer यूज़ किया जाता है कि एक बार आप multer इंपोर्ट करा लो, उसके बाद कौन सी डेस्टिनेशन है वो उसको बता दो, और उसके बाद आप यहाँ पे बीच में इसको रख पा रहे हैं। अभी तक हमने देखा था कि स्लैश Instagram था, उसके बाद ये एक फंक्शन हम लिखते थे रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स नेक्स्ट, और ये जो बीच में काम हो रहा है ना, इसी को मिडलवेयर कहते हैं। हाँ जी, तो आपके पास एक प्रोफाइल पे रिक्वेस्ट आई और आपने यहाँ पे सीधे ही वो अपलोड करवा दी मिडलवेयर की तरह, और हमने फिर ये मेथड लिख दिया। तो ये एग्जैक्ट एक परफेक्ट एग्जाम्पल है डॉक्यूमेंटेशन पढ़ने का कि क्यों हम उसको मिडलवेयर में लिख रहे हैं। तो ये सारा काम यहाँ ना करके हम एक सेपरेट फाइल में कर रहे हैं क्योंकि हम इसको सेपरेट रखना चाहते हैं, बस इसलिए। तो यहाँ पे हमारे पास ये तो एक परफेक्ट बात हो गई कि आप सिंगल फोटो अपलोड करो या एरे अपलोड करो फोटोज़ का, मिडलवेयर तो चाहिएगा, ठीक है। इतनी कहानी भी क्लियर हो गई। लेकिन अब मैं उसको सेव कैसे कराऊँ, ये कहानी तो आपने बताई नहीं। तो सेव कराने के लिए यहाँ पे इसने अपलोड की तो कहानी बता दी, बट अब सेव कैसे करते हैं? तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस का पूरा एक सेट मिल रहा है कि आपको कहाँ डेस्टिनेशन चाहिए, the folder to which file has been saved. अच्छा तो ठीक है, डेस्टिनेशन पढ़ना पड़ेगा, यानी कि आप डिस्क स्टोरेज देते हो, बट अपने पास एक मेमोरी स्टोरेज भी है यहाँ पे। ये क्या करता है, a buffer of entire file. तो पूरी की पूरी फाइल को आप चाहो तो टेम्परेरी मेमोरी में भी स्टोर कर सकते हो और डिस्क में भी। ऑब्वियसली बात है, मेमोरी में स्टोर करोगे मेमोरी भर जाएगी, फाइल अगर बड़ी आ गई, वीडियोस आ गए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। बेटर ये है कि डिस्क में स्टोर करा लें, तो अपन डिस्क वाला ही पढ़ेंगे। तो हम इसको क्या करते हैं, अगर आप ऐसे सर्च करने जाओगे ना तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो, वैसे तो नहीं है, डायरेक्टली हमें मिल गया है, हमें काम यही करना है एग्जैक्टली ये का ये। तो storage, multer, disk storage, destination हमें देना है, फिर एक सीबी है, कॉल बैक शॉर्ट यूज़ होता है, काफ़ी जगह आपको मिलेगा है डॉक्यूमेंटेशन में। इसके अंदर फर्स्ट पैरामीटर नल ही देना है, आपको और पढ़ना हो तो यहाँ से आप पढ़ सकते हैं कि क्यों, क्या, कैसे, <laughs> ये आप पढ़िए आराम से। और इसके बाद हमें फाइल का नेम दे देते हैं हम यहाँ पे, और उसके बाद अगर कुछ डैश वगैरह लगाने, कुछ सफिक्स आपको लगाना है, फाइल नेम चेंज करना है तो आप कर लीजिए। और ये आपका हो गया काम इतना सा कि आपका ये पूरा का पूरा अपलोड स्टोरेज बन गया है। तो इसी को कॉपी कर लेते हैं और देखते हैं कैसे काम करेगा ये। तो ये लीजिए, इसी को कॉपी करके लेके आते हैं अपने Code file के अंदर। ये लीजिए, अब वापस से बता रहा हूँ, हम डिस्क स्टोरेज यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पे जो दूसरा वाला स्टोरेज है वो यूज़ नहीं कर रहे हैं। और वैसी बात है मेमोरी स्टोरेज भी कर सकते हो, कई लोग करते हैं, बट अब आपको पता है दोनों यूज़ कर सकते हो आप। पढ़िएगा, चैट जीपीटी से पूछ लीजिएगा, <laughs> ठीक है। तो स्टोरेज नाम से हमने यहाँ पे बना लिया है, multer डॉट स्टोरेज हमारे पास ये ऑप्शन डिस्क स्टोरेज हम यूज़ कर रहे हैं। और इसके अंदर हमने डेस्टिनेशन के अंदर बोला है कि फंक्शन जो है रिक्वेस्ट, फाइल और सीबी। ये जो फाइल है ना, ये multer के पास ही होता है। रिक्वेस्ट तो है ही आपके पास, जो यूज़र से रिक्वेस्ट आ रही है। एक फाइल एक्सेस आपको और मिल जाता है जिसके अंदर आपको सारी फाइल्स मिल जाती है। रिक्वेस्ट के अंदर तो आपके बॉडी में जो भी आएगा जेसन डेटा वो मिल ही जाता है। अगर फाइल भी आ रही है, इसीलिए ही multer यूज़ होता है, क्योंकि रिक्वेस्ट बॉडी के अंदर जेसन डेटा और ये सब तो हमने कॉन्फ़िगर कर दिया express में, बट फाइल नहीं होती है। इसीलिए multer या फिर express का जो file upload है वो यूज़ होता है, ताकि आपको बीच में एक और ऑप्शन मिल जाए ताकि मैं फाइल का यूज़ कर पाऊँ। सी भी कुछ नहीं, कॉल बैक है, वही अपना पैरेंथेसिस लगा के जो करते हैं वही बेसिक वही वाला काम है, ठीक है। अब यहाँ पे इसने बोला कि ये जो कॉल बैक है इसका फर्स्ट पैरामीटर तो नल है, आ, और भी पैरामीटर्स हैं, आप चाहे तो उसके अंदर और भी स्टडी कर सकते हो। कॉल बैक को आप देख सकते हैं कि आपके एरर, नल, डेस्टिनेशन ये सब। आ, मुझे एरर्स की अभी चिंता नहीं है तो मैं इसको नल देता हूँ कि एरर कैसे हैंडल करो, नहीं करना कोई एरर हैंडल अभी मुझे, इसमें करना भी नहीं पड़ता ज़्यादा। अब आपको कौन सा यहाँ पे फोल्डर देना है डेस्टिनेशन, जहाँ पे आप अपनी सारी फाइल्स वगैरह रखोगे। तो मैं जहाँ पे अपनी सारी फाइल्स रखूँगा, पहले तो मैं इसको डबल कोट्स में कन्वर्ट करता हूँ, वो रखूँगा सेम डायरेक्टरी के अंदर। एक आपके पास है पब्लिक और इसके अंदर है टेम्प। और इसीलिए आपको याद हो तो मैंने इस फाइल के अंदर एक गिट कीप नाम से रखवाया था, क्योंकि मैं सारी फाइल्स यहीं रखने वाला था। तो अब आपको समझ में आ गया इसका मीनिंग क्या है। तो मैं सारी फाइल्स पब्लिक फोल्डर के अंदर रखूंगा ताकि इजीली उसका एक्सेस मिल जाए मुझे। ओके, तो ये हमारा पब्लिक फोल्डर है, ठीक है जी, इतना काम तो हो गया है। अब दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे फाइल नेम। अब आपको फाइल नेम चेंज करना है, यूनिक रखना है, हर एक फाइल नेम किस तरह से रखना है वो आपके ऊपर है। इसको और एडवांस किया जा सकता है। आप कई बार देखेंगे कि फाइल का नेम यूनिक आईडीज़ से रखा जाता है, नैनो आईडीज़ यूज़ की जाती है, मतलब सिर्फ नंबर्स और कैरेक्टर्स के स्ट्रिंग। अभी के लिए मैं इतना ज़्यादा तो नहीं जाऊंगा कि आपको यूनिक सफिक्स भी मिले कि फाइल नेम के बाद क्या है कि डैश लगा के एक अपना रैंडम वर्ड रख दो, लेटर्स और उसका कॉम्बिनेशन डॉट पी एन जी वगैरह जो भी उसका नाम आएगा। आप चाहें तो कर सकते हैं, मैं अवॉइड कर रहा हूँ अभी क्योंकि बेसिक ही रखते हैं अभी के लिए, बाद में कभी डिस्कस कर लेंगे इनका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है इन सब चीज़ों का। उसके बाद आते हैं हम हमारे कॉल बैक पे। कॉल बैक नल है, फाइल का जो फील्ड नेम है, आ, आप इस फाइल के अंदर जो है ना आपको काफ़ी चीज़ें मिलती है। आ, मैं रेकमेंड करूंगा आप इस फाइल को कंसोल लॉग करके देखिएगा, काफ़ी ऑप्शंस आपको मिलेंगे, या डॉक्यूमेंटेशन रीड करिएगा। तो फाइल के अंदर आप डॉट करेंगे तो देखिए यहाँ पे destination name, field name, file name बहुत कुछ आपको मिलता है। एक आपको ओरिजिनल नेम भी मिलता है कि जो भी यूज़र ने अपलोड करा था वही वाला ओरिजिनल नेम हमें बता दो, बस उसी से सेव हम रख लेंगे इस फाइल को। वैसे तो अच्छी बात नहीं है क्योंकि यूज़र के हो सकता है हितेश नाम की पांच फाइलें आ जाए, ओवरराइट हो जाएगी। बट क्योंकि ऑपरेशन ना इतना टाइनी अमाउंट के लिए अपने पास रहेगा सर्वर पे कि थोड़ी देर के लिए वो रहेगी फाइल, फिर cloudinary से हम उसको अपलोड कर देंगे और फिर डिलीट कर देंगे फाइल को। बट अच्छा ऑप्शन तो ये रहेगा कि यहाँ पे ऐड करें। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप नोट डाउन करिएगा, जब पूरा प्रोजेक्ट हो जाए तो आप इसमें माइनर ट्वीक्स और माइनस फंक्शनैलिटी अपडेट कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। ठीक है जी, ये तो हो गया। अब क्या करना है, ये जो पूरा multer वाला अपना कहानी है इसको हमें एक्सपोर्ट भी करना चाहिए, क्योंकि बिना एक्सपोर्ट के तो ये काम में कैसे लेगा कोई भी। तो ये लीजिए, हम क्या करते हैं, इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो एक्सपोर्ट कॉन्स्ट upload और upload के अंदर हमारा multer, इसको मैं क्या करता हूँ, ये लीजिए, ये एज it is हम यहाँ पे रख लेते हैं। और क्योंकि हम ई एस सिक्स यूज़ कर रहे हैं तो एक्चुअली में आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, दोनों अगर सेम ही हैं तो ये सब तो javascript में पढ़ा ही था, तो आप इसको थोड़ा सा इस तरह से भी कर सकते हैं। तो हमने एक स्टोरेज नाम से मेथड बनाया, मेथड तो क्या हम इसको एज ए मिडलवेयर ही यूज़ करेंगे और वहाँ से हम अपना काम कर देंगे, ठीक है। तो बड़ा ही बेसिक था, आपने देखा इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है, कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है। अब कॉन्फ़िगरेशन से फ़ायदा क्या हुआ, जैसे आपके पास multer अब आ गया है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, इन एग्जाम्पल्स को जब मैं अपने राउट्स लिखूंगा, राउट्स तो नहीं, कंट्रोलर्स और राउट्स दोनों ही लिखेंगे, तो देखिए ये तो रहा मेरा कंट्रोलर कि क्या होना चाहिए, ये रहा मेरा राउट इस राउट पे। अगर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उस राउट में कोई फाइल्स आएगी, तो मैं उस राउट के अंदर जाके सिर्फ ये जैसे upload डॉट सिंगल लिखा है वैसे मैं मेरा स्टोरेज मेथड कॉल कराऊंगा और यहाँ पे स्टोरेज लिख दूंगा इसको, तो अपने पास वो फाइल वहाँ पे मिल जाएगी उस तरह से, उस नाम से। अब उसको एक्सेस कैसे करना है फाइल को और उसको कैसे देना है वो सब हम देखेंगे। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब मेरा इस तरह से कॉन्फ़िगर्ड है कि यहाँ पे मेरे को फाइल नेम मिल जाएगा। ये जो स्टोरेज है ना, इस फंक्शन से मैं जब भी कराता हूँ तो देखिए आपको कॉल बैक के अंदर क्या वापस मिला है, फाइल डॉट ओरिजिनल नेम। तो जो लोकल पाथ वाली हमारी कहानी थी वो यहाँ से सॉल्व हो जाती है, क्योंकि आपको जो रिटर्न करता है स्टोरेज मेथड यहाँ से multer के बाद आप देखेंगे कि आपको जो फाइल नेम है ये पूरा का पूरा रिटर्न कर देगा। तो स्लैश पब्लिक करके जो पूरा मेरे पास लोकल पाथ आना चाहिए वो मेरे पास आ जाएगा। प्रिंट भी करके देखेंगे, कॉन्सोल लॉग भी करके देखेंगे, डिस्कशन भी करेंगे उस पर। बड़ा ही अच्छा मेथड है, बट इतनी ही कहानी है। अब मुझे लगता है कि हम शायद 95% तैयार हो चुके हैं कि हमने कॉन्फ़िगरेशन कराया। अब एक आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताते हैं यहाँ पे कि गौर से सोचिए हमने किया क्या है अभी तक। हमने सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट सेटअप किया है। हाँ जी, लिटरली अगर आप गौर से इस फाइल्स वगैरह को देखेंगे तो हमने देखिए एक सिंगल कंट्रोलर नहीं लिखा है, हमारे पास एक सिंगल राउट नहीं है अभी तक, हमारी इंडेक्स फाइल या ऐप फाइल देखेंगे तो उसमें क्या है, कुछ भी नहीं है अभी तक। तो इतना सारा काम हमने क्या करा है, सिर्फ सेटअप। यह है प्रोडक्शन ग्रेड सेटअप। जब भी आपका प्रोडक्शन ग्रेड कोई काम होगा, इंडस्ट्री लेवल स्टैंडर्ड होगा, हाई कंपनियों में आप काम करेंगे, इतना ही टाइम लगता है सब कुछ सेटअप करने में कि फाइल्स भी इस तरह से हैंडल होगी, वीडियोस भी हैंडल होंगे। अधिकतर लोग ज़्यादातर कंट्रोलर्स में जल्दी करते हैं भागने की, नहीं पहले कंट्रोलर लिख के दिखाओ यूज़र को, एक रजिस्टर करके मोंगो डीबी पे बस डेटा ले जाओ तो यूज़र को कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि देखो सारा काम हो गया। ठीक है, वो भी अच्छा तरीका है अपनी जगह, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ backend को लोग कॉम्प्लिकेटेड क्यों बोलते हैं और backend इंजीनियर्स की सैलरी ज़्यादा इसलिए होती है क्योंकि वो इतना सब सिनेरियो सोच के चलते हैं कि ऐसा होगा तब ये हो जाएगा, ऐसा होगा तब, तो इतने सारे कॉर्नर केसेस जो उनको सोचने पड़ते हैं, ये सोचने के ही पैसे मिलते हैं, समझे। तो अभी तक हमारा हुआ है कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग, तो कॉन्ग्रेचुलेशन।
दिवाली पे हमने अपना <laughs> कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट कर लिया है। अब आराम से दिवाली के बाद हम इस चीज़ पे डिस्कशन कर सकते हैं कि कैसे ये सारा का सारा काम अब यूजेज में लिया जाएगा। मिडलवेयर भी एक दो लिख दिए, और भी लिखेंगे, <laughs> मिडलवेयर्स और भी आएंगे, बट अभी नहीं। अब हम I think 95% ready है कि हम हमारे कंट्रोलर्स और राउट पहला यूज़र रजिस्टर कर सकते हैं। अब पहला यूज़र जब रजिस्टर करेंगे, ऑब्वियसली बात है फ्रंट एंड तो है नहीं, तो कैसे हैंडल करते हैं backend इंजीनियर्स, पोस्टमैन वगैरह को यूज़ करते हैं। आपने देखा होगा कुछ वी एस Code के एक्सटेंशन भी है आजकल डायरेक्ट, उनको भी यूज़ कर लेते हैं। तो कैसे कैसे क्या डिफरेंस है, क्या क्या टूल्स हैं, ये सब हम देखेंगे, प्रोफेशनली देखेंगे किस तरह से हैंडल होता है। तो बस यही सब थी हमारी कहानी इस वीडियो के अंदर कि किस तरह से चीज़ें होती है, किस तरह से होती है और कैसे करनी चाहिए। तो प्रोफेशनली स्वागत है आप सभी का। हम यहाँ पे सारा प्रोफेशनली Code लिखते हैं। तो बस आज के वीडियो में हम इतना ही करेंगे। आपको file upload की अब जानकारी हो गई है, आप किसी भी तरह का फाइल हैंडल कर सकते हैं cloudinary पे अब, चाहे वीडियोज़ हो, चाहे पीडीएफ्स हो, चाहे इमेजेस हो, ऑडियो हो, अब आप उसके लिए तैयार हैं। अब आगे आगे और भी तैयार हो जाएंगे, ठीक है। चलिए इतना ही आज के वीडियो में। वापस से एक बार और हैप्पी दिवाली आप सभी को, दिवाली की राम राम सभी को, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।